सेना में भर्ती को लेकर अग्निपथ योजना का विरोध बढ़ा तो राजनीतिक दल भी अपनी रोटियां सेंकने आगे आ गए। युवाओं के विरोध में खुद को शामिल करते हुए ये राजनीतिक दल बिना सर पैर की बातें तो कर ही रहे हैं, साथ ही सामान्य शिष्टाचार और भाषाई मर्यादा भी तार तार कर रहे हैं। इसी कड़ी में यूपी में अग्निपथ योजना का विरोध कर रहे आरएलडी मुखिया Jayant चौधरी ने गृह मंत्रालय का ट्वीट शेयर करते हुए ऐसा कमेंट किया कि लोग भड़क गए। सोशल मीडिया से लेकर आम चर्चाओं तक में Jayant चौधरी को भाषा की मर्यादा का ध्यान रखने की सलाह मिलने लगी। दरअसल गृह मंत्रालय के ट्वीट को कोट करते हुए Jayant चौधरी ने लिखा कि खच्चर को घोड़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। यानी Jayant चौधरी यह कहने की कोशिश कर रहे थे कि सीएपीएफ और असम राइफल जैसे बलों में शामिल होने वाले युवा खच्चर हैं और उन्हें केंद्र सरकार अपनी योजना के माध्यम से घोड़ा बनाने की कोशिश कर रही है। गौरतलब है कि बढ़ते विरोध के बीच गृह मंत्रालय ने ऐलान किया था कि वो सेना में अग्निपथ स्कीम के तहत चुने गए युवाओं को 4 साल पूरा करने के बाद सीएपीएफ और असम राइफल जैसे बलों में 10% आरक्षण देगा। गृह मंत्रालय की तरफ से ट्वीट में कहा गया है कि अग्निवीरों को इन दोनों केंद्रीय बलों में भर्ती के लिए उम्र की अधिकतम सीमा से भी 3 साल ज़्यादा तक छूट मिलेगी और अग्निवीरों के पहले बैच के लिए यह छूट 5 साल की होगी। वहीं Jayant चौधरी के घटिया मानसिकता के साथ किए गए ट्वीट के बाद लोगों ने उन्हें जमकर फटकार लगाई। एक शख्स ने कमेंट में लिखा कि जिस पार्टी में 40 साल खपाने के बाद भी परिवार के अलावा किसी और को पार्टी अध्यक्ष बनने की गारंटी ना हो, वो पूछ रहे हैं कि 4 साल की ट्रेनिंग के बाद युवाओं के भविष्य की क्या गारंटी है। वहीं एक और यूजर ने Jayant चौधरी से पूछा कि क्या आपके लिए देश के जवान खच्चर हैं। वहीं कुछ लोगों ने Jayant चौधरी के बयान को सेना का अपमान बताते हुए कहा कि ये युवाओं के आत्मसम्मान पर प्रहार है। Jayant चौधरी के ट्वीट से खफा एक और यूजर ने उन्हें रिप्लाई में लिखा, कहना क्या चाहते हो, सीएपीएफ एआर क्या खच्चर हैं? अग्निपथ पर बहस करो, लेकिन सेना के मुद्दे पर भाषा की मर्यादा का ख्याल रखो। गौरतलब है कि Jayant चौधरी ने अग्निवीर योजना का विरोध करते हुए कहा था कि उनकी पार्टी आरएलडी यूपी के हर जिले में इस योजना का विरोध करेगी। Bureau report, news of India. करीब 2.5 साल के बाद जमानत पर बाहर निकले Azam Khan अभी चैन की सांस भी नहीं ले पाए थे कि कोर्ट ने उन्हें तगड़ा झटका दे दिया है। अदालत ने Azam Khan के खिलाफ दर्ज यतीमखाना मामले से संबंधित सभी 12 और डूंगरपुर प्रकरण के 8 मामलों में कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। Azam Khan के अधिवक्ता की ओर से कोर्ट में इन मामलों की एक साथ सुनवाई के लिए प्रार्थना पत्र दाखिल किया गया था। Azam Khan के खिलाफ शहर कोतवाली में दर्ज यतीमखाना प्रकरण से संबंधित 12 मामलों और गंज थाने में डूंगरपुर बस्ती प्रकरण से संबंधित दर्ज 8 मामलों की एक साथ सुनवाई को लेकर झटका लगा है। कोर्ट ने इन मामलों की एक साथ सुनवाई को लेकर आजम खान के अधिवक्ता की ओर से दाखिल प्रार्थना पत्र को खारिज कर दिया है। साथ ही कोर्ट ने 28 जून को मामले की अगली सुनवाई पर आजम खान समेत सभी आरोपियों को व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में पेश होने के आदेश दिए हैं।
2019 में सपा नेता आजम खां, सेवानिवृत्त सीओ आले हसन, सपा जिलाध्यक्ष वीरेंद्र गोयल और इस्लाम ठेकेदार समेत 20 से 25 अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ शहर कोतवाली में रिपोर्ट दर्ज की गई थी, जिसमें आरोप था कि सपा नेता आजम खां के इशारे पर यतीमखाना बस्ती में रह रहे लोगों के साथ मारपीट और लूटपाट की गई, साथ ही उनके घरों को भी ध्वस्त कर दिया गया था। इस प्रकरण में 12 मुकदमे दर्ज किए गए थे। इस मामले में ही आजम खां के खिलाफ भैंस चोरी तक के आरोप लगे हैं। हालांकि इन मामलों में आजम खां की जमानत मंजूर हो चुकी है। डूंगरपुर बस्ती में रहने वाले लोगों ने आजम खां और कुछ सपाइयों के खिलाफ मुकदमे दर्ज कराए थे, जिनमें आजम खां पर आरोप लगाया था कि उनके इशारे पर बस्ती के लोगों से मारपीट कर उनके मकानों को ध्वस्त कर दिया गया था, जिसमें आजम खां समेत कई सपाई आरोपी हैं। इस मामले में गंज थाने में 12 मुकदमे दर्ज किए गए थे, जिसमें सभी मामलों में आजम खां की जमानत मंजूर हो चुकी है। Bureau report, news of India. संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन में धार्मिक घृणा को लेकर दुनिया के देशों द्वारा अपनाए जा रहे दोहरे मापदंड पर भारत ने फटकार लगाई है। भारत ने कहा कि रिलीजोफोबिया सिर्फ अब्राहमिक मजहबों यानी यहूदी, ईसाई और मुस्लिम के लिए नहीं, बल्कि सभी धर्मों पर लागू होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि TS Tirumurti ने कहा कि रिलीजोफोबिया केवल एक या दो धर्मों को शामिल करने वाला एक चयनात्मक अभ्यास नहीं होना चाहिए, बल्कि गैर अब्राहम धर्मों के खिलाफ भी यह समान रूप से लागू होना चाहिए। धार्मिक भय पर दोहरे मानदंड नहीं हो सकते। तिरुमूर्ति ने कहा कि हमने बार बार इस बात पर जोर दिया है कि धार्मिक भय का मुकाबला करना केवल एक या दो धर्मों को शामिल करने वाला एक चुनिंदा अभ्यास नहीं होना चाहिए, बल्कि गैर अब्राहम धर्मों के खिलाफ भी समान रूप से लागू होना चाहिए। जब तक ऐसा नहीं किया जाता, हम अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में कभी सफल नहीं हो सकेंगे। उन्होंने कहा कि भारत ने अब्राहमिक धर्मों के खिलाफ ही नहीं, बल्कि सिख, बौद्ध और हिंदू धर्म सहित सभी धर्मों के खिलाफ नफरत और हिंसा का मुकाबला करने के लिए लगातार कोशिश की है। तिरुमूर्ति ने आगे कहा कि हम सहनशीलता और समावेश को बढ़ावा देने की पूरी कोशिश करते हैं। किसी भी विचार में भिन्नता को कानूनी ढांचे के भीतर हल किया जाना चाहिए। बीजेपी के दो नेताओं की टिप्पणी को लेकर कई मुस्लिम देशों द्वारा दी गई प्रतिक्रिया के मामले में सलाह देते हुए उन्होंने कहा कि दूसरे देशों को विशेष बात को मसला बनाकर भारत को आक्रोश दिखाने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। हिंदू सिखों पर बढ़ते हमलों को लेकर उन्होंने कहा कि धार्मिक भय के रूपों को गुरुद्वारों, मठों और मंदिरों जैसे धार्मिक स्थलों पर हमलों में वृद्धि के रूप में देखा जा सकता है। गैर अब्राहमिक धर्मों के खिलाफ घृणा और दुष्प्रचार के प्रसार में वृद्धि इसका उदाहरण है। अफगानिस्तान में इस्लामिक कट्टरपंथ का उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा कि कट्टरपंथियों द्वारा बामियान स्थित प्रतिष्ठित बुद्ध की मूर्ति को तोड़ना, गुरुद्वारे पर आतंकवादी हमला करना, हिंदू और बौद्ध मंदिरों का विनाश जैसे धार्मिक घृणा वाले कृत्यों की भी निंदा की जानी चाहिए।
तिरुमूर्ति ने यह भी कहा कि भारतीय समाज की बहुसांस्कृतिक ढांचे ने सदियों से भारत को आश्रयदाता बनाया है, चाहे वह यहूदी समुदाय हो, पारसी समुदाय हो या पड़ोस का तिब्बती समुदाय, भारत ने सबको सुरक्षित शरण दिया है। टीएस तिरुमूर्ति ने कहा कि भारत आतंकवाद, खासकर सीमा पार आतंकवाद का सबसे बड़ा शिकार रहा है। उन्होंने कहा कि सभी देशों को एक ऐसी शिक्षा प्रणाली विकसित करनी चाहिए जो लोकतंत्र के सिद्धांतों को बढ़ावा देकर आतंकवाद का मुकाबला करने में सही अर्थों में योगदान दे सके। Bureau report, news of India.
Maharashtra में राज्यसभा चुनाव को लेकर गहमागहमी खत्म ही हुई थी कि एमएलसी चुनाव को लेकर हलचल तेज हो गई और इस सियासी जोर आजमाइश के बीच शिवसेना और बीजेपी के कार्यकर्ताओं में जमकर जूतम पैजार हो गई, जिसमें भाजपा और शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे के साथ खूब कायदे से धक्का मुक्की की। खास बात यह कि जब यह सियासी झड़प चल रही थी तब मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बेटे और राज्य सरकार में पर्यटन मंत्री Aaditya Thackeray वहीं मौजूद थे। यह पूरा वाकया उनके सामने ही हुआ। दरअसल मुंबई के बोरीवली में एक ब्रिज का उद्घाटन करने Aaditya Thackeray पहुंचे थे। इस ब्रिज का श्रेय लेने को लेकर भाजपा और शिवसेना के कार्यकर्ता Aaditya Thackeray के सामने ही भिड़ पड़े। गौरतलब है कि जहां ब्रिज का उद्घाटन करने Aaditya Thackeray पहुंचे थे तो वहीं इसी इलाके के भाजपा सांसद Gopal Shetty को धन्यवाद देने वाला बैनर भी लगाया गया था। ऐसे में दोनों दलों के कार्यकर्ता आमने सामने आ गए। गौरतलब है कि बीजेपी और शिवसेना दोनों की तरफ से इलाके में बैनर और झंडे लगाए गए थे। अब भाजपा और शिवसेना के कार्यकर्ताओं की झड़प का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें भीड़ में जमकर धक्का मुक्की दिखाई दे रही है। बता दें कि वीडियो में पुलिस की भी मौजूदगी है। वहीं इस झड़प को लेकर भाजपा सांसद Gopal Shetty ने कहा कि कोई विवाद नहीं है, अगर दो दल हैं तो क्रेडिट भी होगा। यह पुल बोरीवली के नागरिकों के पैसे से बनाया गया है, जबकि शिवसेना का कहना है कि निगम ने प्रोटोकॉल के तहत यहां के स्थानीय विधायकों और स्थानीय सांसदों को बुलाया। वहीं घटना को लेकर भाजपा की विधायक मनीषा चौधरी ने कहा कि इस पुल का उद्घाटन हमने 2019 में किया था। डीएमसी कापसे मैडम को स्थानीय विधायक को आमंत्रित करना चाहिए था। सभी अच्छे काम, चाहे मेट्रो हो या सड़क, भाजपा द्वारा किए गए हैं, जबकि शिवसेना सिर्फ नामकरण के लिए आती है। हालांकि शिवसेना नेता विनोद घोषालकर ने भाजपा की प्रतिक्रिया का विरोध किया। इस मौके पर दोनों पक्षों के कार्यकर्ताओं के आपस में भिड़ने से इलाके में कुछ देर तक तनाव बना रहा। वहीं शांति कायम करने के लिए पुलिस को भी काफी मशक्कत करनी पड़ी। बता दें कि इस घटना के दौरान Aaditya Thackeray मौजूद रहे।
उन्हें भी भीड़ में इंतजार करना पड़ा। गौरतलब है कि भाजपा और शिवसेना जो कभी गठबंधन का हिस्सा हुआ करती थी, लेकिन अब आए दिन एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करती पाई जाती है। दोनों पार्टियों के बीच 25 साल गठबंधन रहा, लेकिन साल 2019 में महाराष्ट्र में हुए विधानसभा चुनाव के बाद मुख्यमंत्री पद को लेकर दोनों दलों के रिश्तों में खटास आ गई, जिसके बाद शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी ने मिलकर राज्य में सरकार बना ली थी। Bureau report, news of India. सेना में भर्ती की अग्निपथ योजना को लेकर भले ही लगभग पूरा विपक्ष विरोध कर रहा हो, लेकिन दिग्गज कांग्रेसी नेता मनीष तिवारी इस योजना के समर्थन में हैं। अग्निपथ योजना पर अपनी पार्टी की राय से इतर मनीष तिवारी इस योजना को अमली जामा पहनाते हुए देखना चाहते हैं। मनीष तिवारी ने सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर इस योजना के समर्थन में लिखा तो कईयों को बुरा लग गया। दरअसल मनीष तिवारी ने जैसे ही अग्निवीर योजना के समर्थन में ट्वीट किया, उनकी राय सभी चैनलों पर दिखाई जाने लगी। इसको लेकर कांग्रेस सांसद सप्तगिरी उलाका ने सफाई की मांग कर दी। वो एक चैनल से चाहते थे कि कांग्रेस के बजाय मनीष तिवारी की राय है यह बताया जाए। उलाका ने लिखा कि अग्निपथ योजना पर हमारा स्टैंड अलग है, जिसके बारे में जिम्मेदार लोगों की ओर से बताया जा चुका है। उलाका का यह ट्वीट मनीष तिवारी को खासा नागवार गुजरा। तिवारी ने उलाका से तल्ख लहजे में कहा कि जब आप अपनी निकर में इधर उधर दौड़ रहे थे, मैं कांग्रेस के लिए सक्रिय रूप से कार्य कर रहा था। मनीष तिवारी ने सप्तगिरी उलाका को नसीहत दी कि वे ऐसे दुष्टता भरे ट्वीट्स करने से बाज आएं। कांग्रेस सेवा दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललित देसाई ने तिवारी के इस ट्वीट पर कहा कि अग्निपथ पर आपका स्टैंड बड़ा अजीब लगा। संभव है कभी पार्टी की बात से सहमति ना हो, पर जब देश की सुरक्षा और युवाओं के भविष्य के साथ कोई खिलवाड़ करे, तब यह सिर्फ अलग दिखने के लिए सरकार के झांसे में आना दुखद है। शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा बाजार के नजरिए से नहीं देखना चाहिए। वहीं तिवारी ने एक ट्वीट में सीधे तौर पर नई योजना का समर्थन नहीं किया, मगर उसे जरूरी बताया। उन्होंने लिखा, अग्निपथ भर्ती प्रक्रिया को लेकर जिन युवाओं को चिंता है उनसे मेरी सहानुभूति है। वास्तविकता यह है कि भारत को एक युवा सैन्य बल की जरूरत है जो तकनीक में पारंगत हो, सबसे बेहतरीन हथियारों से लैस हो। संघ के सैन्य बल रोजगार गारंटी कार्यक्रम नहीं होने चाहिए। वहीं कांग्रेस ने इस मसले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा, सरकार की नई योजना को लेकर देश का माहौल देख ही रहे हैं। सरकार इस योजना को लाने का कारण आर्थिक बता रही है। कई विशेषज्ञों के साथ चर्चा करने के बाद यह पता लगा कि यह योजना दिखाने के लिए आर्थिक है, लेकिन असल में सरकार की नीयत कुछ और है।
सरकार संघ की मानसिकता को सेना में लाना चाहती है। कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने कहा, वन रैंक वन पेंशन का सरकार का वायदा था और संकल्प था, लेकिन आज वास्तविक स्थिति क्या है? यदि अग्निपथ योजना लागू हो गई तो वन रैंक वन पेंशन का वायदा हो जाएगा नो रैंक नो पेंशन, सिर्फ टेंशन विदाउट डायरेक्शन। वहीं अग्निपथ योजना को लेकर सरकार ने भी साफ कर दिया है कि योजना वापस नहीं होगी और उग्र प्रदर्शन कर रहे जिन छात्रों के नाम एफआईआर में आ गए उन्हें सेना में जाने का कोई मौका नहीं मिलेगा। इससे पहले केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सीएपीएफ और असम राइफल्स में होने वाली भर्तियों में अग्निपथ योजना के अंतर्गत 4 साल पूरा करने वाले अग्निवीरों के लिए 10% रिक्तियों को आरक्षित करने का महत्वपूर्ण निर्णय लिया था। साथ ही गृह मंत्रालय ने सीएपीएफ और असम राइफल्स में भर्ती के लिए अग्निवीरों को निर्धारित अधिकतम प्रवेश आयु सीमा में 3 वर्ष की छूट देने का निर्णय किया है और अग्निपथ योजना के पहले बैच के लिए यह छूट 5 वर्ष होगी। गौरतलब है कि केंद्र ने सशस्त्र बलों में 4 साल के लिए जवानों की भर्ती के लिए हाल ही में अग्निपथ योजना की घोषणा की थी। इस योजना के विरोध में देश भर में व्यापक प्रदर्शन हुए। बिहार, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में युवा उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं। Bureau report, news of India. राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के उम्मीदवार को लेकर Mamta Banerjee की नेतागिरी पूरी तरह से विफल रही। Mamta Banerjee ने जिन दो नेताओं के नाम सुझाए थे उनमें से दोनों Sharad Pawar और फारूक अब्दुल्ला ने उम्मीदवारी से किनारा कर लिया। इसलिए अब यह काम Sharad Pawar करेंगे। Sharad Pawar की बैठक 21 जून को होगी, लेकिन इस बैठक में सिर्फ 12 विपक्षी पार्टियां ही शामिल होंगी। लेकिन दिलचस्प यह है कि जो Mamta Banerjee विपक्ष के साझा उम्मीदवार की तरफदारी करती रही हैं, वो Sharad Pawar की अगुवाई वाली बैठक में शामिल नहीं होंगी। हालांकि उनके शामिल नहीं होने के कारण बताए जा रहे हैं, लेकिन सब जानते हैं कि ऐसे कारण होते नहीं बल्कि बनाए जाते हैं। तृणमूल कांग्रेस के एक वरिष्ठ पदाधिकारी ने कहा कि Mamta Banerjee पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के कारण बैठक में शामिल नहीं हो पाएंगी। उन्होंने Sharad Pawar जी को भी यह बता दिया है, लेकिन हमारी पार्टी का एक नेता वहां मौजूद रहेगा। आगामी राष्ट्रपति चुनाव की रणनीति तैयार करने के लिए 15 जून को दिल्ली में बनर्जी द्वारा बुलाई गई इस तरह की पहली बैठक में यह निर्णय लिया गया था। साझा उम्मीदवार विपक्ष के उम्मीदवार के रूप में चुना जाएगा। कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, द्रमुक, राजद के नेता इस बैठक में शरीक हुए, जबकि आम आदमी पार्टी, टीआरएस, शिरोमणि अकाली दल, एआईएमआईएम और बीजू जनता दल ने इससे दूरी बनाई रखी।
मौजूदा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है और उनके उत्तराधिकारी के लिए 18 जुलाई को चुनाव होना है। राष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है, जिसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली तथा केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी सहित सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं। राज्यसभा और लोकसभा या राज्यों की विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य निर्वाचक मंडल में शामिल होने के पात्र नहीं हैं, इसलिए वे चुनाव में भाग लेने के हकदार नहीं होते। इसी तरह विधान परिषदों के सदस्य भी राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदाता नहीं होते। लगभग 10.86 लाख मतों के निर्वाचक मंडल में भाजपा के नेतृत्व वाले गठबंधन के पास 48% से अधिक मत होने का अनुमान है और उसे कुछ क्षेत्रीय दलों से समर्थन मिलने की उम्मीद है। Bureau report, news of India. Arvind Kejriwal खुद को अपनी पार्टी के हर नेता कार्यकर्ता को कट्टर देशभक्त बताते हैं, लेकिन पंजाब में आम आदमी पार्टी के सांसद ने सीधे सीधे देश विरोधी हरकत कर डाली और वह भी वीडियो बनाकर। असल में फगवाड़ा स्थित लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी यानी LPU ने अपने स्टडी इंडिया प्रोग्राम में एक विवादित वीडियो जारी कर दिया। इस वीडियो में भारत के मानचित्र से कश्मीर और पूर्वोत्तर भारत को हटा दिया गया है। इस वीडियो को सबसे पहले यूनिवर्सिटी के हैंडल से 7 जून 2022 को शेयर किया गया था। आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद Ashok कुमार मित्तल इस यूनिवर्सिटी के चांसलर हैं। इस वीडियो में सबसे पहले अफ्रीकी देश घाना का निवासी उमर तौफीक दिखाई देता है। वो यूनिवर्सिटी के उपलब्ध तमाम कोर्स की तारीफ करता है। उसी बातों के बीच एक वीडियो दिखाई जाती है। इस वीडियो में भारत का अधूरा मानचित्र नजर आता है। उस मानचित्र में कश्मीर और पूर्वोत्तर भारत नहीं दिख रहे हैं। यह वीडियो जल्द ही वायरल हो गया। लोगों ने इस हरकत के पीछे जिम्मेदार व्यक्ति की भी जानकारी साझा कर दी। वो व्यक्ति लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी का ही अधिकारी है। यह यूनिवर्सिटी साल 2005 में बनकर तैयार हो गई थी और एक साल बाद 2006 में इसमें कामकाज और पठन पाठन शुरू हो गया था। शारदा यूनिवर्सिटी नोएडा में प्रोफेसर और सोशल मीडिया पर नरेंद्र मोदी विरोधी पोस्ट करने के लिए चर्चित अहरार अहमद लोन भी पहले इसी लवली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे। किसी यूनिवर्सिटी द्वारा भारत के विकृत मानचित्र को प्रदर्शित करने की ये पहली घटना नहीं है। 15 जून 2022 को चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी पूर्व छात्र सेक्शन में भारत का एक विवादित मानचित्र दिखाया गया था। इस मानचित्र में J&K और पाक अधिकृत कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा दिखाया गया था। कई नेटिजन्स ने इस मानचित्र पर आपत्ति जताते हुए कार्रवाई की मांग की थी। लोगों की मांग पर यूनिवर्सिटी ने संज्ञान लिया और पूर्व छात्र सेक्शन को यूनिवर्सिटी की आधिकारिक वेबसाइट से हटा दिया गया। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी भी लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी की ही तरह प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। Bureau report, news of India.
रामपुर लोकसभा उपचुनाव की तारीख जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है, रामपुर से विधायक और दिग्गज समाजवादी पार्टी नेता Azam Khan की धड़कनें भी बढ़ती जा रही हैं। यह उपचुनाव समाजवादी पार्टी से कहीं ज्यादा हाल ही में जेल से छूटे Azam Khan के लिए नाक की लड़ाई बन चुका है। और ऊपर से बड़ी बात यह है कि भाजपा ने यहां चुनाव प्रचार के लिए लगभग पूरी यूपी सरकार ही उतार दी है। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने अपने कई मंत्री यहां उतारे हैं जो रामपुर में डेरा डालकर भाजपा प्रत्याशी घनश्याम लोधी के समर्थन में जनसभाएं कर रहे हैं। तो वहीं डिप्टी सीएम से लेकर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के आगमन का कार्यक्रम प्रस्तावित है। इसीलिए Azam Khan को डर सता रहा है कि कहीं भाजपा उनके किले को भेद न दे, क्योंकि इससे पहले साल 2014 के लोकसभा चुनाव में भी भाजपा ने ऐसा कर दिखाया था और तब डॉक्टर नेपाल सिंह बहुकोणीय लड़ाई में भाजपा के टिकट पर सांसद बने थे। जबकि रामपुर शहर से 10वीं बार विधायक चुने गए Azam Khan के लिए सबसे बड़ी समस्या यह है कि उनके करीब 27 माह जेल में रहने के चलते उनकी पूरी टीम बिखर चुकी है। हालांकि जेल से बाहर आने के बाद उन्होंने फिर से टीम को एकजुट करना शुरू किया और आजम खुद हर तहसील में जाकर जनसभाएं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी भाजपा की प्लानिंग ऐसी है कि Azam Khan को उसे निपटना मुश्किल पड़ रहा है। हालांकि सपा के आजम के बेहद करीबी आसिम रजा को प्रत्याशी बनाए जाने के ऐलान करने के बाद से Azam Khan अपने सभी घोड़े खोले हुए हैं और सभा पर सभा कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आजम हर जगह अपना दर्द सुना रहे हैं और भावनात्मक अपील करते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर Azam Khan खुद, उनके बेटे अब्दुल्ला, विधायक नसीर खां और सपा के स्टार प्रचारक गांव-गांव घूम रहे हैं, जनसभाएं कर रहे हैं। जबकि सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav के आने का अभी तक कोई कार्यक्रम नहीं है। गौरतलब है कि रामपुर लोकसभा उपचुनाव में 6 प्रत्याशी मैदान में हैं। बसपा और कांग्रेस ने प्रत्याशी नहीं उतारे हैं, इसीलिए मुख्य मुकाबला सपा और भाजपा में ही माना जा रहा है और दोनों ने चुनाव जीतने के लिए पूरी ताकत लगा रखी है। साल 2019 में इस सीट पर सपा के राष्ट्रीय महासचिव Azam Khan सांसद निर्वाचित हुए थे। तब Azam Khan ने भाजपा प्रत्याशी जयाप्रदा को पराजित कर जीत दर्ज की थी, लेकिन उसके बाद योगी सरकार ने शिकंजा कसा और Azam Khan पत्नी बेटे के साथ 26 फरवरी 2020 को जेल चले गए। लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव में Azam Khan ने जेल से चुनाव लड़ा और रामपुर से 10वीं बार विधायक चुने गए, जिसके बाद उन्होंने लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया और अब यहां उपचुनाव हो रहा है। रामपुर में 23 जून को वोट डाले जाएंगे। Bureau report, news of India.